तो भाइयों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel sports fantasy Guruji में। तो भाई सबसे पहले तो उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो भाई आज मैं आपसे बात करने वाला हूं इंडिया और साउथ अफ्रीका वुमेन्स के बीच खेली जा रही टी ट्वेंटी श्रृंखला के तीसरे और आखिरी मैच के फैंटेसी prediction के बारे में, यानी ड्रीम टीम के बारे में। ये मैच चेन्नई में शाम को सात बजे खेला जाएगा और आज इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि भाई इस मैच में कौन सी टीम के मैच विन करने की कितनी प्रोबेबिलिटी है। आज इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा भाई कौन से बल्लेबाज कौन से गेंदबाजों के सामने रन मार सकती है या फिर कौन से गेंदबाज कौन से बल्लेबाज को जल्दी निपटा सकती है। कुल मिला के बात यह वीडियो बड़ा इंफॉर्मेटिव होगा। अगर आप इसी मैच में फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं तो बस आज इस वीडियो को देखते जाओ, ठीक है। और हाँ भाई, साथ ही में ध्यान रखना, अगर आप लोग फैंटेसी के फील्ड में अपनी नॉलेज को एनहेंस करना चाहते हैं या फैंटेसी के फील्ड में अपने विनिंग परसेंटेज को इंक्रीज करना चाहते हैं, यानी पहले के कंपेरिजन में फैंटेसी खेल के ज्यादा पैसा विन करना चाहते हैं, लेकिन आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। तो अब मैं आपसे बात करूंगा इसी मैच की इंपॉर्टेंस के बारे में, इस मैच के स्टेटस के बारे में, ठीक है, ध्यान से देखना। तो भाई देखो, ये इंडिया साउथ अफ्रीका के बीच तीन टी ट्वेंटी मुकाबलों की श्रृंखला थी। पहला मैच साउथ अफ्रीका ने विन किया, दूसरा मैच बारिश के चलते रद्द हो गया, ठीक है। और अब यह है तीसरा और आखिरी टी ट्वेंटी मैच। अब इस मैच में अगर साउथ अफ्रीका ने विन कर लिया तो साउथ अफ्रीका टीम दो जीरो से टी ट्वेंटी श्रृंखला अपने नाम कर लेगी। अगर ये मैच बारिश के चलते रद्द हुआ तो साउथ अफ्रीका टीम एक जीरो से टी ट्वेंटी श्रृंखला विन कर लेगी और टीम इंडिया अगर ये मैच विन करती है तो एक एक से टी ट्वेंटी श्रृंखला ड्रॉ हो जाएगी। यानी कुल मिला के बात यह टीम इंडिया के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट मैच है। टीम इंडिया इस मैच को विन करके इस टी ट्वेंटी श्रृंखला को ड्रॉ करना चाहेगी, ठीक है। अब बात करेंगे इलेवन की, तो टीम इंडिया ने पिछले टी ट्वेंटी मैच अपनी प्लेइंग इलेवन में कुल चार चेंज किए थे। सबसे पहला चेंज किया था उमा छेत्री, जो कीपर बल्लेबाज थी। अगर ऋचा घोष ये टी ट्वेंटी मैच में पूरी तरह फिट है तो उमा छेत्री के प्लेस पे ऋचा घोष अंदर आ सकती है। दूसरा, टीम इंडिया ने साजना को खिलाया था, हेमलता को बाहर किया था। अगर हेमलता फिट है तो मे बी टीम इंडिया उनको ट्राई कर सकती है, लेकिन मेरे को लगता है टीम इंडिया अगर हेमलता को खिलाएगी तो जमीमा को नीचे बल्लेबाजी करनी पड़ रही है, हरमन को नीचे खेलना पड़ रहा है, तो हो सकता है कि इस मैच में साजनी आपको एक बार फिर से खेलती हुई नजर आए। फिर टीम इंडिया ने पिछले मैच में श्रेयंका पाटिल को खिलाया था आशा के प्लेस पे, जो कि लेग स्पिन गेंदबाज थी, लेकिन आशा ने अच्छा नहीं किया, पाटिल ने आशा कंपेयर में अच्छी परफॉर्म की थी, तो एक बार फिर से पाटिल में भी जगह बना सकती है और रेणुका अगर पूरी तरह फिट है तो रेड्डी के प्लेस पे आ सकती है, अदरवाइज एक बार फिर रेड्डी को मौका मिलेगा, ठीक है। तो टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन आपको समझ आई। अगर हम साउथ अफ्रीका टीम की बात करें तो साउथ अफ्रीका टीम ने दोनों टी ट्वेंटी मैचेस में अच्छा परफॉर्म किया, तो मुझे नहीं लगता कि साउथ अफ्रीका टीम को अपने इलेवन में कोई भी चेंज करना चाहिए या साउथ अफ्रीका टीम करना भी चाहिए। इनकी टीम में खिलाड़ी जिसका नाम लूस है, अगर भाई लूस पूरी तरह फिट है तो वो अंदर आ सकती है, बाकी मेरे को नहीं लगता कि साउथ अफ्रीका टीम कोई भी चेंज अपने इलेवन में करना चाहेगा, ठीक है। तो भाई अब मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं टीम इंडिया का बॉलिंग चार्ट, और इस बॉलिंग चार्ट के माध्यम से आपको ये समझ आएगा कि टीम इंडिया के कौन से गेंदबाज का क्या रोल है या कौन से गेंदबाज गेम के कौन से फेस में ज्यादा इफेक्टिव साबित हो सकते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना।
तो भाई मैं ये जान के बड़ा सरप्राइज था पिछले दो टी ट्वेंटी मैच में कि बहुत सारे लोगों ने पूजा को अपनी फैंटेसी टीम में हल्के में लिया, यानी फैंटेसी टीम से बाहर रखा। अगर आपने पिछले दोनों टी ट्वेंटी मैच में पूजा को फैंटेसी टीम में नहीं रखा था तो आपकी फैंटेसी टीम ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया होगा। अब हम पूजा को फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस क्यों दे रहे थे, या मैं क्यों कह रहा हूं कि पूजा को आपको फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस देनी चाहिए, क्योंकि भाई याद रखना पूजा 17 से 20 के बीच में एक और तो कम से कम गेंदबाजी कराएगी, और आपको पता है जो गेंदबाज 17 से 20 में गेंदबाजी करवाती है उनके विकेट चटकाने के चांस हमेशा ज्यादा होते हैं। क्योंकि आप पूजा को देखो, पूजा ने सबसे अधिक विकेट साल 2023 के बाद 17 से 20 में निकाले, 14 और गेंदबाजी करके 8 बल्लेबाज का आउट किया, ठीक है। गेंदबाजी पूजा ने पावर प्ले में भी करवाई, लेकिन पावर प्ले में पूजा को उतनी सफलता नहीं मिली जितनी सफलता 17 से 20 में मिली है। और टीम इंडिया पहले गेंदबाजी करती है तो पूजा को फैंटेसी टीम में लेना बनता है। ऊपर से ये टी ट्वेंटी मैच है तो टी ट्वेंटी मैच में पूजा को कभी कभार पावर हिटिंग के लिए टीम इंडिया बैटिंग में प्रमोशन करवा सकते हैं, ठीक है। फिर ध्यान रखना पिछले टी ट्वेंटी मैच में साधना को टीम इंडिया ने पावर प्ले में एक और गेंदबाजी करवाई थी, रेड्डी ने पावर प्ले में एक और गेंदबाजी की थी, श्रेयंका पाटिल ने पावर प्ले में एक और गेंदबाजी की, राधा ने पावर प्ले में एक और गेंदबाजी की। पिछले टी ट्वेंटी मैच में दीप्ति शर्मा ने पावर प्ले में गेंदबाजी नहीं करवाई, क्योंकि दीप्ति शर्मा ऑफ ब्रेक गेंदबाज है और टीम इंडिया ने ऑफ ब्रेक गेंदबाज के तौर पर सजना को पावर प्ले में यूज कर लिया। अगर संजना को टीम इंडिया पावर प्ले में गेंदबाजी ना करवाए तो दीप्ति को फिर पावर प्ले में गेंदबाजी मिल सकती है। 17 से 20 का ध्यान रखना, एक ओवर तो आपका पूजा का कंफर्म मिलना ही मिलना है। अगर रेड्डी खेल रही है तो रेड्डी को वो ओवर दूसरा मिलेगा 17 से 20 के अंदर। अगर इस टी ट्वेंटी मैच में रेणुका खेल रही है तो रेणुका शायद 17 से 20 में गेंदबाजी ना करे, वो 16 ओवर तक गेंदबाजी कंप्लीट कर सकती है। उस केस में श्रेयंका पाटिल को 17 से 20 में दो ओवर मिल सकते हैं। अगर रेड्डी खेल रही है तो रेड्डी 17 से 20 में गेंदबाजी करवा देगी तो पाटिल को एक ओवर मिलेगा और फिर एक ओवर आपको गेंदबाजी करती हुई दिखाई देंगी दीप्ति शर्मा। अगर राधा की बात करें तो राधा मैक्सिमम गेंदबाजी 16 ओवर तक करेगी, राधा के 17 से 20 में गेंदबाजी करने के चांस कम है। तो टीम इंडिया जब पहले गेंदबाजी कराएगी तो ये बॉलिंग चार्ट का ध्यान रखना, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कौन से गेंदबाज कौन से फेस में कितनी गेंदबाजी करवा सकती है और उसके विकेट चटकाने के कितने परसेंट चांस है। अगर आप साउथ अफ्रीका टीम की बात करोगे तो जैसा मैंने कहा जो गेंदबाज 17 से 20 में गेंदबाजी करवाती है उसके हमेशा विकेट निकालने के चांस होते हैं। फिलहाल पिछले दोनों टी ट्वेंटी मैच में खाका यानी साउथ अफ्रीका टीम की गेंदबाज तो साउथ अफ्रीका ने पहले बल्लेबाजी की। अगर साउथ अफ्रीका टीम पहले गेंदबाजी करे तो 17 से 20 में खाका को गेंदबाजी मिल सकती है और 17 से 20 में वो केस में खाका विकेट निकाल सकती है। जो मेरे भाई लोग मेगा लीग वगैरह खेलते हैं वो अपनी फैंटेसी टीम में खाका को ट्राई कर सकते हैं अगर साउथ अफ्रीका टीम पहले गेंदबाजी करे, अगर आपने मेगा लीग में मल्टीपल टीम क्रिएट कर रखी है। ट्रोइन की बात करें तो ट्रोइन अधिक गेंदबाजी 7 से 11, 12 से 16 में करवाती है, ठीक है। फिर अगर आप बात करोगे मार्क्स की तो मार्क्स को टीम गेंदबाजी पावर प्ले में या 12-16 में ज्यादा इस्तेमाल करती है। डी क्लर्क की बात की जाए तो अगर साउथ अफ्रीका टीम 17 से 20 में गेंदबाजी करती है, ठीक है, स्पेशली पहली पारी में, तो इसके विकेट चटकाने के चांस इंक्रीज हो सकते हैं। 17 ओवर में 141 रन देखिए 7 बल्लेबाज का आउट किया। बाकी आप देख लो इतनी खास गेंदबाजी पहले ये कर नहीं पाई। मलाबा की बात करें तो मलाबा दोस्तों एक ऐसे गेंदबाज है जो पावर प्ले में 9 बल्लेबाज तो 12 से 16 में 8 बल्लेबाज का आउट कर चुकी है। मैं बात कर रहा हूं साल के बाद और अब तक। फिर आपके पास है डेक्सन, तो डेक्सन ज्यादा गेंदबाजी करवाती नहीं है, पार्ट टाइम गेंदबाज के तौर पे टीम यूज करती है। सात से ग्यारह, बारह, सोलह में आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएगी अगर ये गेंदबाजी करवाती है तो। तो दोनों टीम के बॉलर्स का आपको एक आइडिया लग गया कौन से गेम के फेस में कप्तान किस गेंदबाज को गेंदबाजी करवा सकती है और उस फेस में उस गेंदबाज की कितनी अच्छी गेंदबाजी करने के कितने चांस है, ठीक है। अब हम बात करेंगे टीम इंडिया की ओपनिंग बल्लेबाज शेफाली वर्मा के बारे में। पिछले दो टी ट्वेंटी मैच की बात करोगे तो शेफाली ज्यादा खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाई, ठीक है। अब देखो शेफाली वर्मा की बात करें तो रिसेंट टाइम में टीम इंडिया के लिए दूसरी पारी में पहली पारी के कंपेयर में कहीं ज्यादा बल्ले के साथ परफॉर्म किया है। ओवरऑल बात करें साल 2023 के बाद बल्लेबाजी औसत 22.2 का है, 24 मैच में 490 रन मारे, चार बल्लेबाजों को गेंदबाजी करके आउट किया। साउथ अफ्रीका टीम के सामने बात करें तो दोनों पारी में अच्छा कर सकती है, लेकिन पहली पारी में शेफाली की अच्छी परफॉर्मेंस करने के चांस है। लेकिन मैं क्या करूंगा, अगर इस मैच में टीम इंडिया टारगेट चेस करती है तो शेफाली को फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस दे सकता हूं। शेफाली को ध्यान रखना, लेग स्पिन गेंदबाज थोड़ा तंग करते हैं, इकतीस ओवर में तीन बार आउट हुई, चौबीस रन मारे हैं। फिलहाल साउथ अफ्रीका टीम के पास लेग स्पिन गेंदबाज है नहीं। ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज साउथ अफ्रीका टीम की खिलाड़ी मलाबा है जो 22 ओवर में 28 रन देके दो बार आउट कर चुकी है। इसके अलावा खाका की बात करें तो 25 ओवर में 28 रन देके एक बार आउट किया और बाकी जो गेंदबाज साउथ अफ्रीका टीम के पास है उन गेंदबाजों के सामने जब भी शेफाली खेली इसने अच्छा परफॉर्म किया। हालांकि शेफाली मैक्सिमम मैचेस में आपको 20 से 25 की या 20 से 30 की रेंज में आउट होती दिखाई देती है। कभी कम मैच होते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में कि शेफाली अच्छी स्टार्ट को बड़ी पारी में कन्वर्ट करे। अगर इंडिया चेस करेगी तो आप शेफाली को फैंटेसी टीम में ले सकते हो। अगर हम बात करें स्मृति मानना की तो देखो लेफ्ट हैंड बल्लेबाज से, लेकिन लेफ्ट हैंड बल्लेबाज होने के बावजूद ये ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज पे आउट होती है। 77 बॉल में सात बार आउट हो गई, 96 रन मारे। ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज कौन है साउथ अफ्रीका में? एक तो मलाबा हो गई, दूसरी ट्रोइन है, ठीक है। पिछले टी ट्वेंटी मैच में जब इसने साउथ अफ्रीका के सामने बल्लेबाजी की थी तो साउथ अफ्रीका टीम की ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज ने आउट किया था। फिलहाल अगर आप स्मृति मानना की रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करेंगे, साउथ अफ्रीका ने टेस्ट मैच इंडिया से खेले, साउथ अफ्रीका ने वनडे मैचेस खेले और अब South Africa team T twenty matches खेल रही है। तो अभी तक तो साउथ अफ्रीका गेंदबाजों के सामने स्मृति मानना ने अच्छा खासा परफॉर्म किया है। एक बार फिर एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं अच्छा खेलेगी। पहली पारी दूसरी पारी स्मृति मानना को ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब ये साउथ अफ्रीका से मैचेस खेलती है तो स्मृति मानना चेस में कहीं ज्यादा बेहतर बल्लेबाजी करते कंपेयर से पहली पारी के, और इस वेन्यू पे खेले गए दो टी ट्वेंटी मैच में छियालीस रन मारे हैं। हालांकि दो में से एक बारी बल्लेबाजी करने का मौका मिला है। और दूसरा स्मृति मानना को थोड़ी सी रनों की रफ्तार पे लगाम लगानी है, मतलब साउथ अफ्रीका टीम की रनों की रफ्तार पे लगाम लगाना चाहे तो फिर किसी ऑफ ब्रेक गेंदबाज को गेंदबाजी करवानी पड़ेगी। फिलहाल साउथ अफ्रीका टीम के पास कोई ऑफ ब्रेक गेंदबाज मौजूद नहीं है, तो मेरे को लगता है वो गेंदबाज गेंदबाजी नहीं करेगा, तो सिर्फ एक गेंदबाज से स्मृति मानना को निपटना है, वो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है। अगर निपट गई तो एक बार फिर आपको अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आएगी। लेकिन कौन से पारी में ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकती है, ये दूसरी पारी में ज्यादा बेहतर परफॉर्म करवा सकती है।
जमीमा रोड्रिग्स की बात करोगे तो देखो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने आउट तो नहीं हुई, लेकिन ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने धीमी बल्लेबाजी की है। 101 बॉल में 96 मारा, दो बार आउट हो गई। लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाजों की उनतीस बॉल में 25 मारा, दो बार आउट हो गई। तो कौन है दोस्तों अपोनेंट टीम में ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज? मलाबा है। अब मलाबा का नाम बार बार रिपीट हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में आप लोग चाहें तो अपनी मेगा लीग की फैंटेसी टीम में मलाबा को ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग में फालतू रिस्क लेने का आपको जरूरत नहीं है, लेकिन मेगा लीग की टीम में मल्टीपल टीम क्रिएट किया है तो आप साउथ अफ्रीका टीम की उस ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को ले सकते हैं। जमैमा के सामने बात करें 27 बॉल में दो बल्लेबाज दो बारी आउट किया, रन 19 बनाने दिया। डी क्लर्क के सामने 25 में 26 मारा, एक बार आउट हुई है। खाका के सामने इकतालीस बॉल में सत्तावन मारा, दो बार आउट हुई है। और अगर हम जमाइमा की बात करें तो दूसरी पारी में कहीं ज्यादा बेहतर बल्लेबाजी कर सकते हैं कंपेयर में पहली पारी के। अब आपको यहां से ये बात समझ आई कि इस टी ट्वेंटी मैच में टीम इंडिया की बल्लेबाज स्मृति मानना का बल्ला चल गया, जमाइमा रोड्रिग्स का बल्ला चल गया, शेफाली का बल्ला चल गया, तो इसका मतलब मलाबा इस मैच में अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाई और मलाबा ने इस मैच में अच्छी गेंदबाजी कर दी। तो इन तीन में से कोई दो बल्लेबाज शायद बल्ले के साथ अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा। तो मेगा लीग का आपका फॉर्मूला यहां से बन गया कि जब मलाबा को फैंटेसी टीम में लेना है तो कौन से खिलाड़ियों को फैंटेसी टीम से दूर रख सकते हैं, और जब इन बल्लेबाज को भारतीय को टीम में लेंगे तो मलाबा को फैंटेसी टीम से दूर रख सकते हैं। तो ये बात आपको यहाँ पे सीखने को मिल गई। नंबर चार पे टीम की कप्तान हरमन है। हरमन को आप पहले बैटिंग कराओ, चेस में कराओ, दोनों पारी में अच्छा खेल सकती है। रिसेंटली वनडे मैच हो, टेस्ट मैच हो या टी ट्वेंटी, जब भी इसको बल्लेबाजी मिली है हरमन ने साउथ अफ्रीका गेंदबाजों के सामने अच्छा खेला है। और देखो आपने टीम इंडिया के बाकी बल्लेबाजों को देखा होगा, जो भी है वो किसी ना किसी के स्पेसिफिक टाइप गेंदबाज के सामने ज्यादा फ्रिक्वेंटली आउट हो रही है, लेकिन हरमन की बात करें तो ऐसा कोई दिक्कत हरमन के साथ है नहीं। ये किसी भी टाइप के गेंदबाजों के सामने अपना दिन होने पर अच्छा खेल सकते हैं और वैसे भी ओवरऑल आंकड़े इनके काफी अच्छे हैं। अपोनेंट टीम के ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज मलाबा छत्तीस ओवर में सत्तावन मारे, उसके सामने एक बार आउट हुई है। डी क्लार्क ने बत्तीस में पच्चीस देख के दो बार आउट किया, खाका ने इक्कीस में सत्ताईस देख के एक बार ही आउट किया, ठीक है। बाकी दूसरी पारी में कहीं ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं पहले के, लेकिन पहली पारी में भी आप इनको हल्के में ले नहीं सकते। पिछले छब्बीस मैच में टीम इंडिया के लिए पांच सौ तेरह रन मारे हैं, बल्लेबाजी औसत तीस की है। साउथ अफ्रीका के सामने बल्लेबाजी औसत तीस की, वेन्यू पे पैंतीस का। तो अगर स्टैट्स की बात की जाए तो दोस्तों इस मैच में स्टैट्स के बेस पे इनको अच्छा परफॉर्म करना चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको डाटा साइंस की मदद से हर एक प्लेयर के बारे में समझा रहा हूं, कौन से खिलाड़ी कब कैसे क्यों परफॉर्म कर सकती है, कौन से खिलाड़ी कौन से गेंदबाज को टारगेट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो पे लाइक जरूर करना। दीप्ति शर्मा की बात करें तो दीप्ति शर्मा से टी ट्वेंटी मैच में बल्ले के साथ ज्यादा एक्सपेक्टेशन ना रखें, दीप्ति से जो भी एक्सपेक्टेशन आपकी होगी वो गेंदबाजी में रखें, क्योंकि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में देखा गया है टीम इंडिया दीप्ति को बल्लेबाज में जल्दी से यूज नहीं करता अनटिल अनलेस टीम इंडिया की बैटिंग कोलैप्स ना हो जाए। दीप्ति से पहले टीम इंडिया पूजा को प्रमोशन करवा सकती है, श्रेयंका पाटिल को प्रमोशन दे सकती है। तो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में रिसेंट टाइम मैंने यही देखा है कि दीप्ति को बल्लेबाज ने ज्यादा यूज नहीं किया। और आप दीप्ति के पिछले पांच छह टी ट्वेंटी मैच उठा के देख लो, दीप्ति ने अगर आपको कॉन्ट्रीब्यूट किया होगा तो गेंदबाज में क्या होगा, बल्लेबाज से कंट्रीब्यूट करने के चांस कम है। और बल्लेबाज से अगर दीप्ति कंट्रीब्यूट करेगी तो सिंपल सी बात है टीम इंडिया के जो ऊपरी क्रम के बल्लेबाज हैं उनको जल्दी आउट होना पड़ेगा। फिलहाल अगर बात करें दीप्ति बल्लेबाजी करती है तो एक तो लेग स्पिन गेंदबाज इनको तंग कर रहा है, एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज तंग कर रहा है, बाकी डी क्लर्क ने 27 ओवर में 23 रन देके इसको दो बार ही आउट कर रखा है, ठीक है। उसके बाद उमा छेत्री आ गई है तो कीपर बल्लेबाज है, तो आप इनको ऐसा कीपर बल्लेबाज टीम में लेंगे, इनकी बल्लेबाजी गेंदबाज से आपको एक्सपेक्टेशन की कोई गुंजाइश ही नहीं है, ठीक है। अब गेंदबाजी में देखो दीप्ति शर्मा गेंदबाजी आपको कंट्रीब्यूट करती है, तो टीम इंडिया के लिए पिछले उनतीस मैच में 21 बल्लेबाजों का आउट किया। साधना की बात करेंगे तो बल्लेबाज में ज्यादा खास कंट्रीब्यूट है नहीं, सात मैच में 20 है और सात मैच में एक भी बल्लेबाज का आउट नहीं कर पाई। हालांकि साधना को पिछले टी ट्वेंटी मैच में ब्रिट्स के विकेट मिल सकती थी, लेकिन उमा छेत्री ने वहां पर विकेट के विकेट के पीछे से स्टंप का चांस मिस कर दिया। पूजा की बात करें 25 मैच में इंडिया को 21 विकेट दिला चुकी है, ठीक है। उसके बाद श्रेयंका पाटिल की बात करें तो टीम इंडिया को 10 मैच में 13 बल्लेबाज का विकेट दिला चुकी है। रेड्डी पिछली बारी मैच के लिए साल 2023 के बाद चार ओवर सैंतीस रन विकेट नहीं है, और उसके बाद राधा को भी बहुत सारे भाई लोग हल्के में लेते हैं, लेकिन राधा ने टीम इंडिया के लिए पिछले 14 मैच में 17 बल्लेबाजों को आउट कर रखा है, तो विकेट टेकिंग विकल्प टीम इंडिया के लिए राधा बन सकती है। और वैसे भी साउथ अफ्रीका टीम में बहुत सारे राइट हैंड बल्लेबाज है, तो आपको एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज तो टीम में चाहिए, वो राधा है, जिसकी वजह से राधा के विकेट चटकाने के चांस इंक्रीज रहते हैं। साउथ अफ्रीका के सामने हेड टू हेड स्टैट्स की बात करें तो गेंदबाज में पूजा ने 12 मैच में 6 बल्लेबाज का आउट किया और 6 में से 4 तो पूजा ने पिछले दो मैच में आउट कर दिए। श्रेयंका पाटिल ने एक मैच खेला, एक बल्लेबाज का आउट कर लिया। रेड्डी ने 6 मैच में 3 बल्लेबाज का आउट किया। राधा ने 11 मैच में 12 बल्लेबाज का आउट कर रखा है और दीप्ति ने 13 मैच में 13, ठीक है। वेन्यू की बात करें तो इस वेन्यू के ऊपर दीप्ति शर्मा ने 8 और पैंसठ रन 2 विकेट है, पूजा ने 8 ओवर 60 रन 4 विकेट है, श्रेयंका पाटिल 4 ओवर सैंतीस रन 1 विकेट है, रेड्डी 4 ओवर सैंतीस रन कोई विकेट नहीं मिला। राधा यादव ने 7 ओवर में इकहत्तर रन देके तीन साउथ तीन बल्लेबाजों को इस वेन्यू पे आउट कर रखा है दो मैच में, ठीक है। अब आगे आपके पास साउथ अफ्रीका टीम, लोरा वुल्फार्ट की बात करें, ठीक है, तो लोरा वुल्फार्ट इस वक्त जबरदस्त परफॉर्म कर रही है। टेस्ट मैच देख लो, वनडे देख लो, टी ट्वेंटी देख लो, लोरा वुल्फार्ट ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रही है। लोरा वुल्फार्ट को कैसे रोका जा सकता है? अगर टीम इंडिया पावर प्ले में अपनी स्पिन गेंदबाज का ज्यादा इस्तेमाल करे कंपेयर में तेज गेंदबाजों के, तो लोरा वुल्फार्ट को रोका जा सकता है। अगर पावर प्ले में टीम इंडिया तेज गेंदबाज का ज्यादा इस्तेमाल करेगी तो लोरा वुल्फार्ट की रनों की रफ्तार पर लगाम लगाना थोड़ा मुश्किल काम हो सकता है, ठीक है। बाकी आप देखो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने एक सौ छत्तीस बॉल में सात बार आउट हुई है। हालांकि ऐसा नहीं है कि टीम इंडिया ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी देगी तुरंत वो इसको आउट कर देगी। अब 136 में 7 बार आउट हुई, इसका मतलब लगभग हर 19 या 20 बॉल पे ही आउट हुई है, लेकिन आउट होने से पहले ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज के सामने रन मारे हैं। तो मैं कह रहा था लोरा वुल्फार्ट का आउट करना है तो टीम इंडिया को पावर प्ले के अंदर ज्यादा स्पिन गेंदबाज का यूज करना चाहिए। क्यों? दीप्ति शर्मा ने 26 बॉल में 26 रन देके दो बार और राधा ने 24 बॉल में 25 देके 3 बार आउट किया। जबकि तेज गेंदबाजों के सामने आप देखो पूजा के सामने 17 में 13 मारा, चलो पूजा ठीक है एक बार आउट कर पाई, लेकिन तेज गेंदबाजों के सामने अच्छी बल्लेबाजी कर सकती है। रेड्डी की बात करें तो रेड्डी के सामने 13 बॉल में 27 मार रखे हैं, रेड्डी आउट नहीं कर पाई। तो इसलिए मैंने कहा अगर टीम इंडिया स्पिन गेंदबाज को पावर प्ले में गेंदबाज से कराए तो ही दोस्तों इनको खामोश रखा जा सकता है, अदरवाइज खामोश रखना मुश्किल है। रिसेंट फॉर्म की बात करोगे, पिछले 26 मैच में बल्ले के साथ आठ सौ अठासी रन मारे, 46 के बल्लेबाज से हो सकता है, इंडिया के सामने 22 के और वेन्यू पे 27 के। चेस में दोस्तों कुछ ज्यादा ही बेहतर बल्लेबाजी करते कंपेयर में पहली पारी के, ठीक है। फिर साउथ अफ्रीका टीम की कप्तान का साथ दे रही है ब्रिट्स। तो बहुत सारे भाई सोचेंगे ब्रिट्स को फैंटेसी टीम में ड्रॉप कर दूं क्या, तो मैं आपको इस सलाह दूंगा अगर इस टी ट्वेंटी मैच में साउथ अफ्रीका टीम चेस करती है तो आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में ब्रिट्स को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। लेकिन साउथ अफ्रीका पहले बल्लेबाजी करे तो ब्रिट्स के साथ आप जा सकते हैं। अब ब्रिट्स के एक छोटी सी कमजोरी मैं आपको बताऊंगा। देखो मैंने पिछले दोनों टी ट्वेंटी मैचेस में देखा ब्रिट्स ने रन तो मारे लेकिन बहुत ही रिस्की थी, यानी आप ये नहीं कह सकते कि ब्रिट्स जो है वो रन मारेगी मारेगी, ये मैच के किसी भी फेस में कभी भी आउट हो सकती है। सबसे बड़ी कमजोरी ब्रिट्स की मेरे को क्या लगी कि जब भी सामने से स्पिन गेंदबाज गेंदबाजी करती है, क्रीज के बाहर निकल के बड़ा शॉट मारने का ट्राई करती है। पिछले टी ट्वेंटी मैच में साधना मैच का दूसरा ओवर कर रही थी, साधना की गेंद पे आगे निकल के बड़ा शॉट मारने का ट्राई किया, गेंद बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, बॉल सीधे गई कीपर के पास, कीपर ने विकेट से आगे जाके बॉल को कलेक्ट कर लिया, स्टंपिंग की नो बॉल हो गई, ठीक है। अदरवाइज पिछले मैच में जल्दी आउट हो सकती थी, फिर बाद में दीप्ति शर्मा ने इनको स्टंप पे आउट करा। तो इनकी सबसे बड़ी कमजोरी यह है कि जैसे इनको स्पिन गेंदबाज सामने दिखते हैं ये क्रीज से बाहर निकल के बड़ा शॉट मारने का ट्राई करती है। अब टीम इंडिया की जो गेंदबाज अगर उन लोगों ने इस चीज को पकड़ लिया होगा, इस चीज को कैच आउट कर लिया, तो उनकी टीम की जो स्पिन गेंदबाज है इंडिया की, वो तो यही कोशिश करेगी कि इसको कैसे भी करके क्रीज से आगे निकाला जाए और गेंद बल्ले का संपर्क नहीं है तो बड़े आराम से हमारे कीपर बल्लेबाज को स्टंप कर सकती है। तो मेरे को चेस में इसकी परफॉर्मेंस करने के चांस कम लगते हैं कंपेयर में पहली पारी के। फिलहाल अभी तक पहली पारी में इसका बल्ला अच्छा चला है। मारिज़ान काप की बात करें तो ये दोस्तों काफी बेहतर परफॉर्म कर सकते हो टीम इंडिया के लिए। टीम इंडिया के सामने किसी भी टी ट्वेंटी मैच में बड़े आराम से आपको 15, 20, 25, 30 रन मार के दे सकती है। फिलहाल गेंदबाजी करवा नहीं रही है क्योंकि workload T twenty world cup साल 2024 में वुमेन्स का उसके लिए अपना मैनेज कर रही है, ठीक है। तो पहली पारी में परफॉर्मेंस जबरदस्त रही है। बाकी लेग स्पिन गेंदबाज थोड़े लेग स्पिन गेंदबाज के सामने थोड़ा धीमा है। बाकी टीम इंडिया के पास इस वक्त जो गेंदबाज सबके सामने मारिज़ान काप ने अच्छा खेला है। तो अभी आप recently T twenty one day test श्रृंखला देखेंगे, इंडिया से स्मृति मानना, दीप्ति वो आपकी हरमन और साउथ अफ्रीका से मारिज़ान काप, ये तीन ऐसे खिलाड़ी जिन लोगों ने बल्ले के साथ कंटिन्यू परफॉर्म किया है। तो मैं आपको मारिज़ान काप को फैंटेसी टीम में ड्रॉप करने का रिस्क लेने नहीं दूंगा। बोस की बात करें तो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज के सामने ज्यादा खास परफॉर्मेंस है नहीं, बत्तीस ओवर में तीन बार आउट हुई है। टीम इंडिया से राधा है जो कि सात बॉल में दस रन देके इसको एक बार आउट कर चुकी है। अब बोस को आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में स्पेशली मेगा लीग में ऐसा डिफरेंशियल प्लेयर ले सकते हैं जहां दोस्तों में भी हो सकता है आपको पच्चीस तीस रन की कंट्रीब्यूशन करके दे, जैसे पिछले टी ट्वेंटी मैच में की थी। बाकी ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने भी ज्यादा खास नहीं, पिचासी बॉल में पांच बार आउट हुई, चौरानवे रन स्कोर करके। टीम इंडिया के पास दो ऑफ ब्रेक गेंदबाज, एक दीप्ति एक श्रेयंका पाटिल। पाटिल ने पांच बॉल में नौ रन देके एक बार आउट कर दिया और दीप्ति ने बाईस बॉल में तेईस रन देके एक बार ही आउट कर रखा है।
उसके बाद आपकी आती है क्लोइन ट्रोइन, ठीक है। तो क्लोइन ट्रोइन की बात करें तो बल्लेबाजी जब ये करती है तो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज तंग कर सकते हैं, लेकिन आप जानते हो क्लोइन ट्रोइन बल्लेबाजी तब करने आती है जब टीम को फिनिशर की जरूरत होती है, यानी ये अक्सर दोस्तों बल्लेबाजी करने 17 से 20 में आएगी। तो 17 से 20 के अंदर टीम इंडिया में ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज कौन है? राधा यादव। तो राधा यादव के गेंदबाजी करने के चांस कम है, तो आपको बल्ले के साथ दस पंद्रह रन मार सकती है। फिर ये ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है साउथ अफ्रीका की, टीम इंडिया में राइट हैंड बल्लेबाज ज्यादा है, तो राइट हैंड बल्लेबाज जब ज्यादा है तो इस गेंदबाज को गेंदबाजी करवाई जा सकती है। आपने पिछला मैच तो चलो बारिश चलते रद्द हो गया, अगर आपने पहला टी ट्वेंटी मैच देखा उस टी ट्वेंटी मैच में भी इस खिलाड़ी को एक विकेट मिल ही गया था, ठीक है। और राधा ने आप देखो दस बॉल में आठ रन देके दोबारा आउट कर रखा है, तो अगर जल्दी बल्लेबाजी इनको कराएगी टीम तो मे भी हो सकता है कि शायद बल्ले के साथ ज्यादा परफॉर्म ना करे, लेकिन सत्रह से बीस में अगर दोस्तों बल्ला चल गया तो फिर पंद्रह बीस रन मार सकती है। इंडिया के सामने चेस में अच्छा खेलती है, रिसेंट टाइम में चेस में अच्छा बल्लेबाजी की है। वेन्यू की बात करें तो दोनों ही पारी में ठीक ठाक इनकी परफॉर्मेंस रही है। फिर आ जाती है अपने पास डी क्लर्क। तो मैं आपको ये कहूंगा डी क्लर्क या फिर आप ट्रोइन में किससे कोई टीम में ले, अगर आप इन दोनों को फैंटेसी टीम में लेंगे तो हरमन को फिर आपने फैंटेसी टीम से बाहर करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी ट्रोइन की बात करें तो माफ करना डी क्लर्क की बात करें तो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज के सामने इनकी भी परफॉर्मेंस कोई खास है नहीं, और टीम इंडिया के जो बल्लेबाज हैं वो इस गेंदबाज के सामने अच्छा खेलते हैं, स्टैट्स आपने देख लिए। और आपने देखा होगा चाहे वनडे मैच रहा हो, चाहे आपका टेस्ट मैच रहा हो, चाहे टी ट्वेंटी श्रृंखला रही हो, अभी तक ज्यादा खास परफॉर्मेंस गेंदबाज में कर नहीं पाई। अगर साउथ अफ्रीका टीम पहले गेंदबाजी करे तो फिर भी आप एक बार इसको ले सकते हैं, अगर साउथ अफ्रीका टीम दूसरी पारी में गेंदबाजी करे अवॉइड कर सकते हैं। अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा हो तो आपके बल्लेबाज स्मृति मानना रही हो, शेफाली वर्मा रही हो या टीम इंडिया के कोई भी बल्लेबाज है, हर एक बल्लेबाज इस गेंदबाज के सामने अच्छा खेल लेती है, ठीक है। राधा ने इसके बल्लेबाज की बात करो अठारह बॉल में बारह देख के एक बार आउट कर रखा है, दीप्ति ने उन्नीस में इक्कीस देख के एक बार आउट कर रखा है और पूजा ने पांच बॉल में तीन रन देख के एक बार ही आउट कर रखा है, ठीक है। बाकी साउथ अफ्रीका टीम की साल दो हज़ार तेईस के बाद परफॉर्मेंस की बात करें तो ट्रोइन ने इक्कीस मैच में बारह बल्लेबाज का आउट किया है। अगर आप डी क्लर्क की बात करोगे तो देखो पच्चीस मैच में दो सौ पचास मारे, यानी मैच ट्रोइन से ज्यादा खेले, रन ट्रोइन से कम है। फिर आप दोस्तों यहाँ पे गेंदबाज से विकेट की बात करो, ट्रोइन ने इक्कीस मैच में बारह को आउट कर दिया, इसने पच्चीस में पंद्रह को आउट कर दिया। तो अगर आप ओवरऑल कैलकुलेशन करते तो मेरे मुताबिक ट्रोइन भी आपके लिए अच्छे खासे विकल्प बन सकते हैं, ठीक है। मायरसन का पिछले दो टी ट्वेंटी मैच से गेंदबाजी करवाई नहीं है, डैक्सन पार्ट टाइम ही गेंदबाजी करवाती है। बाकी मेगा लीग में आपके बोस्ट डिफरेंशियल प्लेयर बनेगी। मार्क्स की बात करें छह मैच में सिर्फ दो बल्लेबाजों का आउट किया है। खाका ने पिछले अठारह मैच में तेरह बल्लेबाजों का आउट किया है और मलबा ने पिछले अट्ठाईस मैच में इक्कीस बल्लेबाजों का आउट किया। साउथ अफ्रीका की परफॉर्मेंस इंडिया के सामने बात करें तो मार्क्स ने दो मैच में तीन और गेंदबाज से विकेट नहीं है। डी क्लर्क ने सत्रह मैच में दस बल्लेबाज का आउट किया है। ट्रोइन ने दस मैच में एक ही बल्लेबाज का आउट किया, लेकिन दस मैच में बल्ले के साथ रन दो सौ पंद्रह मारे, ठीक है। तो डी क्लर्क के कंपेयर में ट्रोइन अच्छी बल्लेबाजी करती है इंडिया के सामने, और यही रीजन है कि पिछले कुछ टी ट्वेंटी मैच में डी क्लर्क से पहले ट्रोइन आपको बल्लेबाजी करती हुई नजर आई है। गेंदबाजी में बात करें तो खाका ने इंडिया के पिछले के साथ खेले पिछले चौदह मैच में आठ बल्लेबाजों का आउट किया है।
और मलाबा ने आई थिंक दस मैच में सात बल्लेबाजों को आउट किया, ठीक है। इसके बाद आपके परफॉर्मेंस चेन्नई में आ गई, तो चेन्नई में दो टी ट्वेंटी मैच ही खेले साउथ अफ्रीका टीम ने और उन दो टी ट्वेंटी मैचेस में जो परफॉर्मेंस है वो आप सबको याद होगी, ठीक है। अब फैंटेसी टीम बना रहे हैं तो ध्यान रखना कीपर बल्लेबाज में दो चॉइस आपके पास है, उमा छेत्री और जोफ्टा। आप किसी के साथ भी जा सकते हो, आपकी चॉइस है, क्योंकि इन दोनों ने बल्ले के साथ तो परफॉर्मेंस कम करना है, विकेट के पीछे जो फैंटेसी पॉइंट देंगी वही आपको यहाँ पे कुछ लीड दिला सकते हैं, ठीक है। अगर ऋचा घोष पूरी तरह फिट है वो खेलेगी तो मैं ऋचा के साथ जाऊंगा, फिलहाल उमा छेत्री के साथ मैं जा रहा हूं। बाकी साइड बाय साइड आप कंपैरिजन कर सकते हो कि पिछले पांच मैच में इन लोगों ने कितना रन मारा, टोटल एवरेज फैंटेसी पॉइंट पिछले पांच मैच में कितना है, ठीक है, total point, average fantasy point और ड्रीम टीम परसेंटेज इनका कितना है। स्मृति मानना, शेफाली, जमैमा, हरमत और साजना, ये कुछ भारतीय बल्लेबाज मेरे पास हैं, तो मैं स्मृति मानना, जमैमा रोड्रिग्स, हरमन को फैंटेसी टीम में ले रहा हूं। चॉइस यहाँ पे आपके पास शेफाली की है, लेकिन शेफाली का फैंटेसी टीम में कब लोगे, जब टीम इंडिया इस मैच में चेस करते है। अगर पहले बल्लेबाजी करती है तो शेफाली के ऊपर हरमन को अपनी फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस दे सकते हो। फिर बल्लेबाजी की बात करें तो यहाँ पे साउथ अफ्रीका टीम से लोरा वुल्फार्ट है, ब्रिट्स है और बोस है। तो बोस आपकी मेगा लीग की टीम में डिफरेंशियल प्लेयर हो सकती है और उस वक्त जब आप बोस को फैंटेसी टीम में लेंगे तो ब्रिट्स को ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी स्मॉल लीग की टीम में ब्रिट्स और लोरा वुल्फार्ट के साथ जाइएगा। ऑलराउंडर की बात करें तो पूजा फिलहाल पिछले पांच मैच में पांच बल्लेबाज का आउट कर चुकी है। ट्रोइन ने पिछले पांच मैच में तीन और छियालीस रन बल्ले के साथ मारे हैं। डी क्लर्क ने आठ बल्लेबाज का आउट जरूर किया, लेकिन ध्यान रखना डी क्लर्क इंडिया के सामने खेले गए मैचेस में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई। दीप्ति जैसा मैंने कहा बल्ले के साथ इसकी परफॉर्मेंस खास है नहीं, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इंडिया के लिए गेंदबाज में कंट्रीब्यूट करते हुए आपको नजर आएगी। माहिरसान का आपकी बात, बात करें फिलहाल बल्ले के साथ अच्छा परफॉर्म किया, गेंदबाज से करवाई नहीं, अदर आपको गेंदबाज अदरवाइज आपको गेंदबाज में ही नजर आती। डैक्सन फिलहाल आप फैंटेसी टीम अवॉइड करेंगे। गेंदबाजी की बात करें, इंडिया पहले गेंदबाजी करते हुए श्रेयंका पाटिल के साथ जा सकते हैं, जो कि सत्रह से बीस में अगर रेड्डी गेंदबाजी नहीं करती तो फिर दो ओवर गेंदबाजी करवा सकती है। राधा आपके फर्स्ट चॉइस गेंदबाज मेरे हिसाब से होनी चाहिए, क्योंकि साउथ अफ्रीका टीम में बहुत सारे राइट हैंड बल्लेबाज हैं और रेड्डी ने साल दो हज़ार तेईस के बाद पहला ही मैच खेला तो स्टैट्स वगैरह अवेलेबल नहीं है। और मलाबा मैंने आपको बता दिया वो गेंदबाज जिसको आप डिफरेंशियल गेंदबाज के तौर पर अपनी मेगा लीग की टीम में ले सकते हो। फाइनल टीम प्रीव्यू आप ध्यान से देख लेना। कीपर बल्लेबाज फैंटेसी टीम में उमा छेत्री है, बैटिंग में साउथ अफ्रीका टीम कप्तान Laura Wolvaardt, Smriti Mandhana, Harmanpreet Kaur, Jemimah Rodrigues और ब्रिट्स, ठीक है। तो ये पांच बल्लेबाज मेरी फैंटेसी टीम में, जहां कप्तान फैंटेसी टीम की स्मृति मानना है। चॉइस की बात करें तो ऐसा नहीं है कि फैंटेसी टीम आप सिर्फ स्मृति मानना कोई कप्तान करें। इस वक्त लोरा वुल्फार्ट अच्छा करिए, आप लोरा वुल्फार्ट को ट्राई कर सकते हैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में, और मेगा लीग की टीम में चाहे तो हरमन को। अब देखो एक पॉइंट ध्यान रखना कि आपको मेरी फैंटेसी टीम में साउथ अफ्रीका टीम की खिलाड़ी डी क्लर्क नजर नहीं आएगी। अगर आपको डी क्लर्क फैंटेसी टीम में चाहिए तो फिर आप हरमन को बाहर करके डी क्लर्क को ले सकते हैं, या हरमन को बाहर करके आप टीम इंडिया से शेफाली वर्मा को ट्राई कर सकते हैं। ये आपके पास विकल्प है। हरमन की प्लेस पे दो खिलाड़ी है, एक डी क्लर्क एक शेफाली वर्मा, इनको बारी बारी ट्राई में ट्राई कर सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हैं कि आज इस मैच में एक बड़ा रिस्क ले सकते हो, साउथ अफ्रीका टीम की बल्लेबाज ब्रिट्स को बाहर कर देना और ब्रिट्स को बाहर करके डी क्लर्क और शेफाली को टीम में ले सकते हो। अगर इस मैच में साउथ अफ्रीका टीम चेस करे तो बेफिक्र होकर आप इस बल्लेबाज को टीम से बाहर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऑलराउंडर की बात की जाए, मारिसान काप मेरे पास है, दीप्ति शर्मा मेरे पास है, पूजा मेरे पास है और ट्रोइन मेरे पास है, ठीक है। तो ये चार तो ऐसे खिलाड़ी जिनके साथ आपको इस मैच में जाना ही जाना है। पांचवें विकल्प की बात करें तो डी क्लर्क की है, अगर डी क्लर्क के साथ आपको जाना है तो हरमन और बिट्स में किसी एक को ड्रॉप करके आप उनके साथ जा सकते हो। नीचे गेंदबाज में बात करें तो अपनी फैंटेसी टीम में आपको राधा यादव नजर आएगी। अगर आप गेंदबाजों की बात करें कौन से गेंदबाज को फैंटेसी टीम में ट्राई कर सकते हैं तो टीम इंडिया से आप पाटिल को ट्राई कर सकते हैं। अगर टीम इंडिया इस टी मैच में पहले गेंदबाजी करवा रही है। साउथ अफ्रीका टीम से बात करें तो मलाबा को आप टीम में ट्राई कर सकते हैं, प्लस में खाका को टीम में ट्राई कर सकते हैं अगर साउथ अफ्रीका टीम पहले गेंदबाजी करे तो। राधा के अलावा तीन ही गेंदबाजी विकल्प आपके पास अवेलेबल है जिनको अपनी फैंटेसी टीम में आप आराम से रोटेट कर सकते हैं। तो टॉस से पहले फैंटेसी टीम की कप्तान स्मृति मानना, वाइस कप्तान मारिसन काप है। चॉइस की बात करें तो आपके पास स्मॉल लीग में लोरा वुल्फार्ट की चॉइस है, ठीक है, दीप्ति शर्मा की चॉइस है, पूजा की चॉइस है। मेगा लीग खेल रहे हो तो मेगा लीग में आप हरमन को फैंटेसी टीम में से differential player captain vice captain कर सकते हैं, ठीक है। और तो बस मेगा लीग में मेरे हिसाब से हरमन को आप ट्राई कर सकते हैं, बाकी ये सब तो आपके स्मॉल लीग में है ही। तो फिलहाल भाई बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आप सबको वीडियो पसंद आई है और साथ ही मैं आपको हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल समझा पाया, भाई कौन से बल्लेबाज कब कैसे क्यों रन मारेगी और कौन से गेंदबाज कब कैसे कौन से बल्लेबाज को आउट कर सकती है। साथ ही में हर एक प्लेयर का मैंने स्टैंड बाय स्टैंड आपको कंपैरिजन करके दिया कि कौन से खिलाड़ी के कंपैरिजन में कौन से खिलाड़ी ज्यादा बेहतर आपके लिए उपयोगी साबित हो सकती है इस वाले टी ट्वेंटी मैच में। तो इसी बात पे वीडियो पे लाइक बनता है। साथ में अगर आप फैंटेसी के फील्ड में अपनी नॉलेज को एनहेंस करना चाहते हैं या फैंटेसी खेल के अपने विनिंग परसेंटेज को इंक्रीज करना चाहते हैं, लेकिन आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और बाकी भाई बस आप लोग अपना ध्यान रखना और अपना प्यार और सपोर्ट यूं ही मेरे साथ बनाए रखना। तो आप सबके साथ वापस एक बार फिर मुलाकात होगी नए वीडियो के साथ। तो बस भाई अपना ध्यान रखो और अपना प्यार सपोर्ट यूं ही बनाए रखो।